Good morning students. Today we are going to continue chapter number 11 Transport and Communication. तो हमने कल इस चैप्टर में क्या पढ़ा था? रेलवेज़ के बारे में, ठीक है? Different types of trains and types of rail gauge, ठीक है, इन सब के बारे में कल हमने पढ़ा। Now today's topic is waterways, जल मार्ग, मतलब जो समुद्र में या जल में चलते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? वाटर वेज, ठीक है, waterways. The waterways are the oldest means of transport in the world. जो वाटरवेज हैं वो वर्ल्ड के सबसे पुराने मीन्स ऑफ Transport है, ठीक है। सब वर्ल्ड का सबसे पुराना मीन्स ऑफ Transport आपका वाटरवेज है। Indian waterways are very ancient. जो इंडि-, जो हमारे इंडिया का वाटरवेज है वो सबसे पुराना है, ठीक है। Our ancestors had made trade relation with other countries through water transport. जो हमारे पूर्वज थे, एंसेस्टर्स थे, थे उन्होंने जो बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ अपनी ट्रेड रिलेशंस बनाए, ठीक है, बिजनेस करने के लिए रिलेशंस बनाए, किसके थ्रू? वाटर Transport के थ्रू, ठीक है। The Ganga and the Brahmaputra are the major inland waterways of our country. जो गंगा और ब्रह्मपुत्र है, ये, ये क्या है? ये आप, ये हमारे इनलैंड वाटरवेज हैं हमारी कंट्री के। इनलैंड वाटरवेज मतलब जो हमारी कंट्री को ही एक दूसरे से जोड़ते हैं, ठीक है, कंट्री, हमारी कंट्री के अंदर ही जो एक दूसरे को कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो इनको हम क्या बोलते हैं? इनलैंड वाटरवेज। कौन कौन से हैं? The Ganga and the Brahmaputra. The lagoons of Kerala are also used for navigation. जो केरला के जो लगून्स हैं वो क्या, वो किस लिए यूज़ होती हैं? वो नेविगेशन के लिए, ठीक है, वो एक रास्ता दिखाती हैं, ठीक है, नेविगेशन के लिए यूज़ होते हैं कौन से? केरला के lagoons. Waterways have also seen a great development in the last few decades. जो वाटरवेज है इसमें भी हमने पिछले कई सालों में बहुत सारा डेवलपमेंट देखा है, ठीक है, इसमें भी बहुत सारे डेवलपमेंट हुए हैं। Modern ships have all facilities with electronic devices and are found safe to travel over the seas. जो मॉडर्न शिप हैं, जो अब, अब जो इस टाइम के जो आपके शिप्स हैं उसमें क्या आपको बहुत, सभी फैसिलिटीज़ मिलती हैं, जैसे कि आपको रूम अवेलेबल रहता है, फूड और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, हर एक चीज़ आपको उसमें मॉडर्न शिप्स में अवेलेबल रहती है, ठीक है। और ये क्या होते हैं, ये बहुत ज़्यादा सेफ होते हैं, सेफ भी है ट्रैवल करने के लिए। जो हम जो हम ट्रेवल करते हैं सीज में, ठीक है, समुद्रों में, ये बहुत ज़्यादा सेफ है और इसमें सारी फैसिलिटीज़ पैसेंजर्स को प्रोवाइड की जाती हैं। Sea routes connect the major ports within the country and also the ports of various countries. जो सी रूट्स हैं आपके, जो समुद्र के जो रास्ते हैं, सी रूट्स किससे कनेक्टेड रहते हैं? मेजर पोर्ट्स से, ठीक है, विद इन द कंट्री. जो कंट्री के जितने भी मेजर पोर्ट्स हैं ये एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं, ठीक है, and also the ports of various countries. और इसके साथ साथ मतलब वो एक, एक कंट्री के ही मेजर पोर्ट से जुड़े रहते हैं और इसके साथ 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 वो और भी कई सारी कंट्रीज़ के वेरियस मेजर पोर्ट से कनेक्ट कनेक्ट रहते हैं, ठीक है। This helps in import and export of large consignments. तो जो ये कनेक्शन है, सी रूट्स का कनेक्शन है विद इन द कंट्री और और भी बहुत सारी कंट्रीज़ के बीच, ये क्या हेल्प करता है कि हमें कोई भी चीज़, कोई भी कोई भी प्रोडक्ट्स या कुछ भी सामान हमें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करने में हेल्प करता है, ठीक है, क्योंकि ये एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, कनेक्ट रहते हैं। इम्पोर्ट मत, मतलब कि हम कोई भी सामान बाहर से मंगवाते हैं, किसी और कंट्री से मंगवाते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं? इम्पोर्ट करना। और जो हम अपना सामान किसी और कंट्री में भेजते हैं, सेल करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? एक्सपोर्ट करना, ठीक है। World trade has now became become very popular and essential. जो वर्ल्ड ट्रेड है, जो विश्व व्यापार है, ठीक है, जो वर्ल्ड ट्रेड है वो बहुत ज़्यादा अब पॉपुलर हो चुका है और बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। ज़रूरी क्यों है? जब हम कोई चीज़ एक्सपोर्ट करते हैं तो हमें क्या, हमें जो बाहर की जो करेंसी मिलती है, तो इससे क्या होता है, इससे किसी भी नेशन की जो इकोनॉमिक ग्रोथ होती है वो इंक्रीज़ करती है, ठीक है। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी है और इसेंशियल भी है। Container ships and oil tankers carry cargo while passengers ships carry people to various parts of the world. जो कंटेनर शिप होते हैं या फिर ऑयल टैंकर, ये कैरी करते हैं, ठीक है, मतलब सामान को, हमारे लगेज को, ऑयल को कैरी करते हैं, एक एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं। वाइल पैसेंजर शिप, जो पैसेंजर शिप्स होते हैं वो क्या लेके जाते हैं, वो आ, वो लोगों को एक जगह से वर्ल्ड के एक जगह से दूसरी जगह वर्ल्ड में कहीं भी ले जाते हैं, ठीक है। पैसेंजर शिप्स लोगों को लेके जाते हैं और जो कंटेनर शिप्स ऑयल टैंकर होते हैं ये सामान को या फिर ऑयल को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं, कैरी करते हैं, ठीक है।
Ports are cities with harbour where ships are anchored to load and unload goods. जो पोर्ट्स हैं सिटीज़ के जो सिटीज़ के जो पोर्ट्स हैं विद हार्बर जो बंदरगाह हैं, ठीक है, वहाँ पे जो शिप्स आती हैं उनको एंकर्ड किया जाता है। मतलब एक जो बंदरगाह से हार्बर से कनेक्ट करते हैं उसको एक टूल होता है, उससे उसको कनेक्ट करते हैं, ठीक है, उसको हम एंकर्ड बोलते हैं। तो उसके बाद उसको कनेक्ट करने के बाद वहाँ पे जो भी गुड्स की लोडिंग और अनलोडिंग होती है वो किया जाता है, ठीक है। The major ports are Kandla, Mumbai, Marmagao, Mangalore and Kochi on the west coast. जो आपके ये मेजर पोर्ट्स हैं वेस्ट कोस्ट के कौन कौन से हैं? कांडला, मुंबई, मार्मागांव, मैंगलोर एंड कोची। तो ये आपके <clears throat> वेस्ट कोस्ट है, ठीक है। वेस्ट कोस्ट मतलब जो वेस्ट की तरफ है तो उधर की ये क्या है, ये आपका वेस्ट कोस्ट एरिया है। तो यहाँ के मेजर पोर्ट्स क्या है आपके? मुंबई, कांडला, कोची, ये सब क्या है, ये आपके वेस्ट कोस्ट के मेजर पोर्ट्स हैं। And Tuticorin, Chennai, Visakhapatnam, Paradip and Haldia on the east coast. अब ईस्ट ईस्ट कोस्ट के मेजर पोर्ट्स कौन कौन से हैं आपके? तूतीकोरिन हो गया, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप, हाल्दिया, ये सब आपके ईस्ट कोस्ट के मेजर पोर्ट्स हैं, मेजर जो इम्पोर्टेंट बंदरगाह होते हैं, ठीक है, <clears throat> ये ईस्ट कोस्ट के हैं। अब इस मैप में आप देखिए, ये आपका ईस्ट कोस्ट है ना, ईस्ट ईस्टर्न घाट, ये जो ईस्ट की तरफ है, तो इसमें आपके कौन कौन से आ, आ, कितने, विशाखापट्टनम, पारादीप, ठीक है, और विशाखापट्टनम, चेन्नई, तूतीकोरिन, ये सब आपके ईस्ट कोस्ट के क्या है, मेजर पोर्ट्स हैं। These ports are administered by the port trust of the central government. और ये जितने भी पोर्ट्स होते हैं, ये जो पोर्ट का ट्रस्ट है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पोर्ट ट्रस्ट के द्वारा एडमिनिस्ट्रेट एडमिनिस्ट्रेट किए जाते हैं। उनके, उनका, उनकी देखभाल, उनका रख रखाव या उनको कैसे चलाना है, उनका प्रशासन सेंट्रल गवर्नमेंट के पोर्ट ट्रस्ट के द्वारा होता है, ठीक। Minor ports are also located at various points and are governed by the state government. और जो माइनर पोर्ट्स होते हैं वो कहाँ पे लोकेट होते हैं? वो लोकेटेड एट वेरियस पॉइंट्स, वो बहुत सारे पॉइंट्स पे लोकेटेड होते हैं। और जो माइनर पोर्ट्स हैं उन, उनको कौन, उनको कौन चलाता है, उन, उनकी देखभाल, उन पे, उन पर कौन प्रशासन करता है? आपका स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। वो स्टेट गवर् माइनर पोर्ट्स आपके स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत आते हैं और वे उनको, वो, वे उनको दे, उनकी देख रेख करते हैं, ठीक है।
और मेजर पोर्ट्स वो सेंट्रल गवर्नमेंट के एडमिनिस्ट्रेशन में आते हैं। Different types of ships like cargo, travellers and ocean liners are built in India. जो आ, कुछ हैं डिफरेंट टाइप के जो शिप्स हैं, जैसे कार्गो हो गया, ट्रेवलर्स एंड ओशन लाइनर्स, ये कहाँ बनते हैं? ये सारे शिप्स जो हैं वो आपके इंडिया में ही बनते हैं, ठीक है। And used for purposes like fishing, tourism and for carrying freight and passengers. जो ये जितने भी जो इंडिया में शिप्स बनते हैं, ये इनका उद्देश्य क्या होता है, ये किस पर्पस के लिए यूज़ किए जाते हैं? आपकी फिशिंग करने के लिए, टूरिज्म टूरिज्म के लिए और आपका जो सामान है उन उनको लाने ले जाने के लिए, कैरी करने के लिए और पैसेंजर्स को और लोगों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए ये यूज़ किए जाते हैं, जो शिप्स इंडिया में बिल्ट होते हैं, ठीक है। So thank you class.